हेलो गाइस फिर से आपका स्वागत एक नए वीडियो में जिनने हम जानेंगे पाकिस्तान के खेती के बारे में दोस्तो आपने बहुत बार इंडिया की खेती के बारे में तो जाना होगा कि यहां कैसे खेती की जाती है टोटल कितनी जमीर पर फसलो के उत्वादन की जाता है वाग कौन-कौन سے फसलो को अधिक माता में उगाया जाता है तो दोस्तो इस वीडियो में हम हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान के खेती के बारे में जानेंगे कि यहां कुल कितनी भूमी पर खेती की जाती है और कौन कौन से फसलों को उगाया जाता है पूरी A2J जानकारी खेती के बारे में आपको मिनने जारी है तो दोस्तों वीडियो के अन तक हमारे सांथ बने रहेगा और चैनल पर नए है तो चैनल को जली से सस्क्राइब भी कल लीजेगा क्योंकि एगरी कल्चर से रिलेटेड सभी प्रकार की जानकारी आपको यहां पर मिलता रहता है तो चली दोस्तों स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले जानते हैं वहाँ की खेती योग्या भूमी के बारे में तो दोस्तों वहाँ टोटल लगभग 79 मिलियन हेक्टियार भूमी है जिनमें से केवल 22 मिलियन हेक्टियार भूमी पर खेती की जाती है और बाकी के चेत्र अधिकांस्ता अबादी वाले चेत्र है और कहीं कहीं पर जंगल भी है और मरुस्तल भी और दोस्तों वहां के जितने भी क्रिसी योग्या भूमी है उसका लगभग 52% भाग में सिचाई के साधन उपलब्द है जैसे नहर, कुए, टूवे, लित्यादी, सुईधा उपलब्द है और बाकी के 40% भाग भूमी में सिचाई के साधन नहीं है वहां जमिन वर्सा के उपर निरभर रहता है अब दोस्तों देखते हैं वहां की फसलों के बारे में की मुख्य रूप से कौन-कौनशे फसलों को उगाया जाता है तो दौस्तों पाकिस्तान की मुख्या फसले था गेहूं, धान, गर्ना, कापास और इसके अलावा और बहुंँ सारी फसलों को उगाया जाता है दोस्तों यहाँ सबसे ज़्याद उत्पादन गेहूं का किया जाता है पिछले वरसे 2020-2021 में पाकिस्तान में रिकॉर्ड 37 मिलिन टन गेहूं का उत्पादन किया गया था और सेके GDP में लगभग 18.9% का युगदान देता है और वहां के लगभग 42% मजदूर वर्ग के वेक्तियों को यहां क्रिस्टी उनको रोजगार प्रदान करता है तो दोस्तों आज के लिए इतने ही आसा करते हूं कि आपको यहां वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको हमारे प थाइंक यू